फूड फैशन और ट्रैवल blogger ritika singh अब इस दुनिया में नहीं है और ऐसे में जिस तरह से ये आगरा में इस तरह की जो घटना सामने आई है उससे हर कोई स्तब्ध है, हर कोई हैरान है। आगरा में पहले भी बहुत बड़ी क्राइम की घटना हो रखी हुई है, लेकिन जिस तरीके से एक विवाहित युवती जो लिव इन में रहने लगी थी उसको जिस तरीके से चौथी मंजिल से नीचे फेंक कर उसकी हत्या कर देना कहीं ना कहीं लोगों को स्तब्ध कर रही है। लोगों में इस जो घटना की ज़बरदस्त कहा जाए चर्चा है, पूरे आगरा शहर में इस तरह की चर्चा हो रही है, क्योंकि अमूमन छोटे शहरों में कहा जाता है कि लिव इन में रहना एक तरह से एक कहा जाए एक सामाजिक शुचिता के दायरे में चीज़ें नहीं आती हैं, लोग इसको ठीक तरीके से नहीं लेते हैं। और जिस तरीके से अब चौथी मंजिल से रितिका को फेंका गया, पुलिस अब लगातार इसका कहा जाए साक्ष्य संकलन कर रही है, अपनी जांच को आगे बढ़ा रही है और एफएसएल को आगरा पुलिस की तरफ से एक रिपोर्ट भेजी जाएगी और उसके बाद सीन का जो क्राइम सीन है, जो घटना एक्चुअल जो बताई जा रही है, जो पुलिस जिसको नैरेट कर रही है, उसको यहाँ उसका सीन रिक्रिएशन होगा। तो ऐसे में उसके ज़रिए ये पुलिस ये पता लगाने का प्रयास करेगी कि जिस तरीके से रितिका को जब नीचे फेंका गया और उसका एक वीडियो आया है जिसमें उसका पति उसके फंदे को खोल रहा है, यानी सबूत मिटाने का प्रयास कर रहा है, तो नीचे गिरने के बाद रितिका की मौत हुई है या रितिका को ऊपर ही आ, जो आकाश है उसका पति उसने मार दिया था। तो पुलिस एक कहा जाए आ, सीन का रिक्रिएशन करेगी, जल्द ही एक एक्सपर्ट्स की टीम यहाँ आएगी और कहीं ना कहीं सीन का रिक्रिएशन करके एक्चुअल कॉज ऑफ इंसिडेंट है, घटना का कहा जाए उसकी प्रॉक्सिमिटी को पता लगाने की कोशिश करेगी। इसके साथ ही लगातार जो इस तरीके से जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई है उससे पता चला है कि बहुत ही निर्मम तरीके से उसकी हत्या की गई है। उसके शरीर की तमाम जो पसलियां हैं वो पूरी तरह से फ्रैक्चर पाई गई हैं। उसके जो कहा जाए सिर में गहरा घाव निकला है, पेट में भी खून जमा होने की वजह से उसकी जो मौत की कारण बताया जा रहा है। तो पुलिस पोस्टमार्टम रिपोर्ट को भी अपनी जांच में शामिल कर रही है और ऐसे में इस पूरे मामले में चाहे वो अभिषेक हो, जो आकाश हो, जो आकाश उसका पति है, चाहे उसके साथ ही जो उसके बाकी जो सदस्य हैं, सभी के खिलाफ पुलिस के को पुलिस के पास पुख्ता सबूत हैं। पुलिस सभी को अपने केस डायरी में शामिल कर रही है और ऐसे में इन लोगों के खिलाफ प्रोसिक्यूशन में सख्त से सख्त सज़ा दिलाने के लिए पुलिस पूरी तरह से कहा जाए जुटी हुई है। और पुलिस के अधिकारियों का दावा है कि इन जो अपराधी हैं जिन्होंने रितिका की हत्या की है उनको कड़ी से कड़ी सज़ा दिलवाई जाएगी। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।